दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे इस anvira education के youtube channel पर। और आप सभी के लिए एक बैक टू बैक अगर हम नई वैकेंसीज की बात करें तो यहाँ पर एक और बड़ा मौका आप सभी के लिए यहाँ पर देखने को मिल रहा है, जो कि लगभग 900 प्लस वैकेंसीज का है। नौ सौ पंचानवे पोस्टों पर एक बड़ा जो है भर्ती का notification आप सभी के लिए रिलीज हो चुका है। इंटेलिजेंस ब्यूरो के द्वारा यहाँ पर ये खुफिया विभाग के द्वारा ये भर्ती जो है वो आपके लिए रिलीज की गई है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले एक बार जितने भी साथी लाइव जुड़े हुए हैं कमेंट बॉक्स के अंदर बता दें कि आप अभी किस सिटी से इस वीडियो को जो है आप देख रहे हैं और क्या आपने इस चैनल को अभी तक Subscribe कर लिया है या नहीं किया है, तो वो भी आप जरूर बता दीजिएगा, क्योंकि अगर आप Subscribe करते हैं तो जो भी न्यू वैकेंसीज की अपडेट है वो आपको तुरंत देखने को मिल जाती है। वीडियो के लास्ट में मैं आपको जरूर बताऊंगा कि अभी हाल ही में कौन-कौन सी वैकेंसीज रिलीज हुई है जिनके फॉर्म आपको भरने चाहिए। तो देखो, इंटेलिजेंस ब्यूरो के द्वारा यहाँ पर जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है इसके द्वारा acio की जो है बड़ी भर्ती रिलीज कर दी गई है। Assistant central intelligence officer grade two की ये वैकेंसी है, ठीक है, जिसके अंतर्गत अगर यहाँ पर देखा जाए तो डिस्क्रिप्शन यहाँ पर दे रखा है, ये ग्रुप सी की पोस्ट रहेगी, non gazetted non ministerial post है। नंबर ऑफ अप्रोक्सीमेट जो वैकेंसी है इसके अंतर्गत देखो जनरल की टोटल यहाँ पर देखा जाए तो टोटल 377 वैकेंसीज है। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो एक सौ उनतीस वैकेंसी है। ओबीसी के 222 पोस्ट पर यह वैकेंसी का रिलीज हुआ है। एससी की 134 वैकेंसी है और एसटी की 133 वैकेंसी है। बड़ी भर्ती का यहाँ पर मौका आपके लिए यहाँ पर मिला है। नौ सौ पंचानवे पदों पर यह वैकेंसी रिलीज आई है। इसके लिए यहाँ पर लेवल सेवन का पेमेंट रहेगा, जिसके अंतर्गत आपको चौवालीस हजार नौ सौ रुपए से लेकर एक लाख बयालीस हजार चार सौ रुपए तक आपका पेमेंट रहेगा मंथली, ठीक है। इसके बाद देखो इनिशियल जो अपॉइंटमेंट है the following pay and allowance, तो अभी इसके अंदर अलाउंस भी आप देख लीजिएगा चौवालीस हजार नौ सौ तो आपका बेसिक पे रहेगा। डीए आपको छियालीस नहीं छियालीस परसेंट का आपको इसके अंदर दे रहेगा, जो कि बीस हजार छह सौ चौवन रुपए रहता है। ऐसे ऐसे जो रहेगा बीस परसेंट के हिसाब से बेसिक पे पे आठ हजार नौ सौ अस्सी रुपए रहेगा। एच आर ए जो रहेगा हाउस रेंट अलाउंस, तो उसके अंतर्गत यहाँ पर एक्स वाई के हिसाब से पोजीशन आपको दे रखी है। इसके अलावा ट्रांसपोर्ट अलाउंस भी आपको दिया जाएगा इसके अंतर्गत छत्तीस सौ का। फिर आपके गवर्नमेंट के जो भी कंट्रीब्यूशन टुवर्ड्स होते हैं एनपीएस के हिसाब से वो भी आपको यहाँ पर छह हजार दो सौ छियासी के इसके अंतर्गत दे रहेंगे। केस कंपेंसेशन भी आपको मिलेगा, ठीक है। एनुअल इंक्रीमेंट भी होगा आपका हर साल, मतलब जो वेतन होता है उसके अंदर बढ़ोतरी होगी। मेडिकल फैसिलिटी आपको पूरी की पूरी मिलेगी, एलटीसी की फैसिलिटी मिलेगी, चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस यानी बच्चों को पढ़ाने के लिए जो खर्च है वो भी आपको गवर्नमेंट ही देगी इस नौकरी के लिए। इसके बाद देखो गवर्नमेंट एकोमोडेशन जो है वो भी आपको सब्जेक्ट टू अवेलेबिलिटी के हिसाब से यहाँ पर आपको दे ही होगा। एसेंशियल क्वालिफिकेशन के हिसाब से यहाँ पर देख सकते हो, इसके अंतर्गत आपके ग्रेजुएशन मांगी गई है, ठीक है। सिर्फ जिसके पास ग्रेजुएशन है वो इस फॉर्म को भर सकता है। बहुत ही शानदार वैकेंसी आपके लिए यहाँ पर देखने को मिल रही है। इसके लिए एज लिमिट जो है वो अठारह से सत्ताईस साल के युवा इसके अंदर फॉर्म भर सकते हैं। बाकी एज लिमिट के हिसाब से, कैटेगरी के हिसाब से आपको इसके अंदर एज में रिलैक्सेशन भी दे होगा।
अगर इसके बाद, इसके लिए बात करें तो यहाँ पर लास्ट डेट इसके लिए 15 दिसंबर रखी गई है, ध्यान रखिएगा। जो भी कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई करना चाहें उनके लिए यहाँ पर 15 दिसंबर का यहाँ पर आपको इसके अंतर्गत देखने को मिल जाएगा। अभी जब डिटेल्ड एडवर्टाइजमेंट इसका आपको देखने को मिलेगा तो उसके अंदर आपके एग्जामिनेशन सिटीज जो है वो भी आपको देखने को मिल सकती है। ठीक है भाई, तो यहाँ पर ये देख लीजिएगा। इसके बाद देखो रिटन एग्जामिनेशन को देख लीजिए आप सभी। रिटन एग्जामिनेशन के अंतर्गत अगर देखा जाए तो इसमें 100 ऑब्जेक्टिव टाइप के एमसीक्यू रहेंगे, डिवाइडेड इनटू फाइव पार्ट्स, पांच पार्ट्स में डिवाइड रहेंगे, जिसमें प्रत्येक में एक, प्रत्येक में जो है 20 क्वेश्चंस रहेंगे और प्रत्येक का एक नंबर रहेगा। तो यहाँ पर आपके क्वेश्चन किस किस के आएंगे इसमें, current affairs के, जनरल स्टडीज के, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड के, जनरल या लॉजिकल एप्टीट्यूड के और इंग्लिश के क्वेश्चंस आपको इसके अंदर देखने को मिलने वाले हैं। टाइम आपको एक घंटे का मिलेगा और मार्क्स आपके हंड्रेड इसके अंतर्गत रहने वाले हैं। सौ नंबर का पेपर। टीयर टू की बात करें तो डिस्क्रिप्टिव टाइप का पेपर आपका रहेगा पचास नंबर का, ऐसे रहेगा आपके इसके अंदर थर्टी मार्क्स का, और इंग्लिश कंप्रहेंशन और प्रिसाइज राइटिंग जो है उसके बीस नंबर आपको इसके अंदर देखने को मिल रहे हैं। टोटल एक घंटे का पेपर है ये भी और इसमें पचास नंबर का, ठीक है। अब टीयर थ्री जो रहेगा उसके अंदर इंटरव्यू रहेगा आपका, इंटरव्यू जो है आपके सौ नंबर का इसके अंतर्गत देखने को मिल सकता है। अप्लाई करने के लिए आप इसकी जो ऑफिशियल साइट है M H A dot G O V dot in या फिर N C S dot G O V dot in पर जाके अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए एप्लीकेशन अभी चल रहे हैं पच्चीस ग्यारह से लेकर आपके यहाँ पर जो है, सॉरी पच्चीस ग्यारह से लेकर यहाँ पर आप जो है बारह पंद्रह दिसंबर तक जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। एग्जामिनेशन फीस आप इसके अंदर देख सकते हो, ठीक है। The fee to components, इसके अंतर्गत दो बेस पर आपकी फीस ली जा रही है, हंड्रेड रुपी, ठीक है, रिक्वायरमेंट प्रोसेसिंग चार्ज और चार सौ पचास रुपए रिक्वायर्ड इसके अंतर्गत जो है बताया जा रहा है। एग्जामिनेशन के तो हंड्रेड रुपए और रिक्वायरमेंट प्रोसेसिंग चार्ज के चार सौ पचास रुपए इसमें लिए जा रहे हैं। ये यहाँ पर आप देख सकते हो। अगर आप जनरल ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैंडिडेट हैं तो इसके लिए आपके हंड्रेड रुपए का जो यहाँ पर एग्जामिनेशन फीस लगेगा, और अगर आप अदर्स हैं तो आप इसके अंतर्गत नहीं दे ही होगा। बाकी यहाँ पर ये पेमेंट मोड ऑनलाइन वगैरह इसके अंतर्गत बता दिया गया है, ठीक है। क्लोजिंग डेट मैंने आपको बता दिया है, पंद्रह दिसंबर आपकी लास्ट डेट है, और ऐसा मौका आपको शायद ही मिले जिसमें इतनी सारी सुविधाएं आपको दे है। लगभग एक लाख प्लस सैलरी का भी अच्छा खासा मौका आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ठीक है। और गुप्त विभाग की वैकेंसी है, इंटेलिजेंस ब्यूरो की आईबी की पोस्ट है, ठीक है। अब इससे रिलेटेड अगर आपको कोई भी सिलेबस वगैरह के ऊपर कोई भी अगर आपको डाउट है या कोई भी अगर आपको इससे रिलेटेड प्रीवियस पेपर पर भी कुछ भी अगर आपको पूछना है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स के अंतर्गत अपने जो कमेंट है वो आप जरूर लिख सकते हैं। और इस वीडियो को आप जो है आगे जरूर शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।